गाईज अगर आप DHA exam, MOH exam, Heart exam ये गल्फ का कोई भी Prometric exam आप दे रहे हैं तो एक वड़ बहुत सुनने को मिलता है आपको डाटा फिलो तो इस्टुडेंट जानना चाहते हैं भी डाटा फिलो क्या होता है क्योंकि बिल्दा उटे डाटा फिलो के आप आगर एक्जाम क्रेंग भी कर जाते हैं और डाटा फिलो नहीं कराते हैं डाटा फिलो आपका डन नहीं होता है फेल्ड हो जाता है तो आप फिर जोब नहीं कर सकते हैं गल्फ में चाहे हो आपका कुबेथ है साओधी आरब है समझाराओं काई डाटा फिलो क्या होता है डाटा फिलो का मतलब होता है डोक्यूमेंट्स बेरिफिकेशन आपके डिग्री डिप्लोमा मांक सीथ ठीक है या फिर एक्स्प्रियेंस जब आप एक्जाम क्यालिफाई कर जाते हैं डी-हे-म-च हार्ड उसके बाद जो आपका डा पार्टी से आपके जो डोक्यूमेंट्स है उनको बेरिफाई कराती है चीज भी कंट्री से आप हैं जहां के भी हैं आपने माली जी किसी उनिवस्टी से क्या है तो वहाँ पे जो आपकी डिग्री है वो बेरिफाई करते हैं ग्राउंड लेबल पर जाकर जहां से एक्स्प दिया गया है data fillo, तो बहुत सारी students जो confusion में रहते हैं यहूप की confusion दूर होगी होगा, data fillo से related field भी कुछ जानना है, तो आप मुझा commenter कि आप हो सकते है, data fillo की fees जो होती है, DHA की या MOH की 25,000 रुपे के approach होती है, तीक है, अगर guys आप study model भी लें चाहते हैं, DHA का MOH का और pharmacist है, तो वो हमारे contact number दीख रहा है, इस पर contact कर सकते हैं और description में link पढ़ा है, वहाँ से भी study model को ले सकते हैं तो मिलते हैं किसी next video में, तब तक के लिए जैहिंग, ठैंक्स वर वोची